Hello guys, welcome to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे, अपना ध्यान रखो, ठीक है। तो आज मैं एक pigmentation पे और वीडियो लेके आई हूँ। इसमें क्या है कि मैं अपना डाइट बताऊंगी, मैंने डाइट प्लान कैसे किया। फर्स्ट, आप सुबह उठो, उठने के बाद जो भी मतलब आप प्लेन वाटर ले लो, मैं जीरे का लेती हूँ, आप प्लेन वाटर ले लो, कोई भी प्लेन वाटर लेने के बाद उसको थोड़ा गर्म करो। मैं थोड़ा ज़्यादा गर्म पीती हूँ, घूट घूट करके, उसमें मेरे को लगती है पीने में फाइव टू सिक्स मिनट, पर मैं थोड़ा ज़्यादा गर्म करके लेती हूँ। आप जैसा ल्यूकवार्म लो, कुछ भी लो, वो लेके उसमें नींबू स्क्वीज़ करो। विटामिन सी बहुत ज़रूरी है स्किन के लिए, उसको मैं लेती हूँ सुबह ही सुबह। वो लेने के बाद आप फ्रेश हो, फ्रेश होने के बाद आपको क्या करना है, थर्टी मिनट की एक्सरसाइज करो, कोई भी करो। मैं क्या करती थी ये ये कोविड के ड्रामे से पहले मेरा क्या था, मैं सुबह उठ के फाइव थर्टी समथिंग पे नीचे जाती थी वॉकिंग करने के लिए। उस टाइम पे सबसे ज़्यादा क्या होता है, ये जो प्लांट्स है ये ऑक्सीजन ज़्यादा छोड़ते हैं, ज़्यादा ऑक्सीजन आएगी तो वो हमारे इनर के लिए और एक्सटर्नल दोनों अच्छा होता है। जब मैं वॉकिंग करके आती थी फेस पे अलग ही ग्लो और अलग ही ब्राइटनेस रहती थी because of ये ऑक्सीजन। तो क्योंकि नीचे प्लांट्स बहुत ज़्यादा हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। सुबह की वॉकिंग इसलिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, उस टाइम पे पेड़ ज़्यादा ऑक्सीजन देते हैं, तो उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा नेचुरल होता है घूमना, और घूमने से स्किन में बहुत ही अच्छा इफेक्ट पड़ता है। लेकिन आप नहीं घूम सकते तो आप थर्टी मिनट की कोई भी एक्सरसाइज करो, एक्सरसाइज करो, ज़रूर करो, ज़रूर ज़रूर करो। क्योंकि हमें क्या होता है, मेरा खुद का भी था ये, सुबह उठते क्या हो जाता है, हमें तो नाश्ता बनाना है, हस्बैंड जाने हैं, हमें तो बच्चे के लिए नाश्ता बनाना है, हमें तो ये काम करना है, पहले अपना काम खत्म कर ले फिर नाश्ता करेंगे, पहले अपना काम खत्म कर ले फिर वो करेंगे। उस चक्कर में हमने खुद को भूल के इतना कॉन्फिडेंस खराब कर लिया अपना, अपनी इतनी शक्ल बिगाड़ ली है ना। हम मोटे ताज़े शादी होते क्यों मोटे हो जाते हैं, लोग बाग बोलते हैं खुश है इसलिए मोटी हो रही है और दुखी है तो इसलिए पतली हो रही है, ठीक है। ये नहीं होता, एक हेल्दी इंसान को ये नहीं होता कि वो मोटा हो रहा है तो वो हेल्दी है, वो मोटा हो रहा है तो वो सुखी है, ऐसा नहीं है। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, अपने आप को फिट करना है यार। अपने आप को फिट करोगे तभी तो तुम्हें, तुम किसी का कुछ कर पाओगे, नहीं तो कोई अपना नहीं होता। अगर अपनी हेल्थ इश्यूज है ना तो कोई अपना नहीं है, मैं सही बताऊं तो। और स्किन खराब होगी तो कॉन्फिडेंस खराब हो गया, और हेल्थ खराब होगी तो वो तो है ही कि हम कहीं जाने आने लायक रहे ही नहीं जब हमें हेल्थ इश्यूज है। तो सबसे पहले अपने पे ध्यान देना सीखो, तब दूसरों पे ध्यान दो। पहले अपने पे ध्यान दो, ये नहीं हमें ये करना है, आराम से करो काम, लेकिन अपने आप को भी तो टाइम दो ना। सुबह उठ के आपको, अगर आपको चाहिए कि आपकी स्किन अच्छी रहे और आपकी स्किन पे pigmentation ना रहे, मुहासे ना रहे, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, पानी पियो। तीन से स्टार्ट करो, फोर टू फाइव ग्लास से जाके ख़त्म करो तीन साढ़े तीन लीटर पे। तीन साढ़े तीन लीटर टारगेट बनाओ अपना कि आपको तीन साढ़े तीन लीटर पानी पीना ही पीना है दिन में एट एनी कॉस्ट, ठीक है। और हो सके तो गर्म करके पियो, मतलब सुबह मैं ज़्यादा गर्म पीती हूँ मैं, और पूरा दिन में थोड़ा थोड़ा, मैं ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पीती, पूरे दिन मैं पानी पीऊँगी। इतनी गर्मी पड़ रही है, इसमें भी मेरे को आदत पड़ चुकी है, मैं कभी भी पूरा ग्लास भर के ठंडा पानी पीती ही पीती नहीं हूँ। मैं हमेशा गर्म पानी करती हूँ, उसको ही पीती हूँ, कितनी गर्मी हो कितनी सर्दी हो, मेरे को गर्म पानी ही पीना है, मैं ठंडा पानी कभी नहीं पीती। तो आपको सबसे पहले तो एक्सरसाइज थर्टी मिनट ज़रूर करो, बाद में किसी और को टाइम दो, पहले अपने आप को टाइम दो। थर्टी मिनट की एक्सरसाइज ये बांध लो कि हमारी pigmentation, ये सोच लो कि हमारी मतलब शक्ल तभी सुधरनी है अगर हम थर्टी मिनट एक्सरसाइज करेंगे, अगर हम एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो हमारी शक्ल नहीं सुधरेगी। ये सोच के आप करो तो आप में खुद ही मोटिवेशन आएगा कि हाँ मेरे को एक्सरसाइज करनी है। सबसे पहले वो चीज़ लो। उसके बाद आप एक्सरसाइज करने के बाद, एक्सरसाइज के बीच में अगर थर्टी मिनट कर रहे हो तो हर थोड़ी थोड़ी देर में दो तीन घूंट पानी पीते रहो, ज़रूरी है, पीना चाहिए। उसके बाद एक्सरसाइज करने के बाद आप जो भी है नाश्ता करना चाहते हो, जो भी का मतलब ये नहीं है कि आपने एक्सरसाइज करी उसके साथ चार पूरी और पराठे खाने लगे, नहीं। आपको कोई भी हेल्दी फूड लेना है, हफ्ते में एक दिन फ्रूट्स खाइए, ड्राई नट्स खाइए, स्प्राउट्स खाइए, ये चीज़ें प्रीफर कीजिए, ओट्स खाइए। ये चीज़ें खाओगे तो अपने आप ही ब्राउन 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 ब्रेड खाइए। आज के डेट में ये हालत हो रही है कि एक मिल्क, हमारे यहाँ पे पहले एक मिल्की ब्रेड आते थे, एक ब्राउन ब्रेड आते थे। ब्राउन ब्रेड मैं कभी नहीं परचेज करती थी, हमेशा वो मिल्की वाला ब्रेड था वो लेती थी। उसके बाद तीन चार टाइम हम लोग शॉपिंग करने के लिए गए मेट्रो, तो मेरे हस्बैंड ने ब्राउन ब्रेड लिए। अब ब्राउन ब्रेड खाने की ऐसी आदत होगी, मैं आपको दिखाऊं, हमारे फ्रिज में मेरा बेटा अभी कल परसों ब्राउन ब्रेड नहीं थे, वो मिल्की ब्रेड ले आया जिन पे मिल्की ब्रेड लिखा रहता है, तो वो ऐसे ही पड़े हैं, बिल्कुल नहीं खाए जा रहे, मीठे मीठे से पता नहीं कैसे लग रहे हैं। उन्हें खाने की बिल्कुल आदत छूट चुकी है, ठीक है। आप भी कोशिश करोगे धीरे धीरे छूट जाएगी। और इसमें इसकी बात नहीं है, हम लोग भी जब गांव में रहते थे, गांव में नहीं पता होता ब्राउन ब्रेड्स क्या होते हैं, हमें नहीं पता होता था ब्राउन ब्रेड्स क्या होते हैं या हेल्थ के लिए इनका क्या बेनिफिशियल है, किस कैसे बेनिफिट है ये हेल्थ के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने इससे ये मैदा निकालिए, ब्राउन ब्रेड्स वो वाइट ब्रेड्स निकालिए, ये चीज़ें करिए। चावल मैं बिल्कुल नहीं खाती, मेरे को शौक नहीं है चावल का बिल्कुल भी, राइस बिल्कुल भी नहीं खाती मैं, ठीक है। आपको ब्राउन ब्रेड्स खाने हैं, आप कभी ब्राउन ब्रेड्स खा लो पीनट बटर के साथ या जो भी बटर आपको पसंद है आप उसके साथ खा लो, ऐसा कोई इशू नहीं, दूध के साथ खा लो, ठीक है। एक दिन आप फ्रूट्स खाओ, फ्रूट्स में मेरे को मेरा फेवरेट फ्रूट है जो किसी का नहीं होता, केला। मुझे केला बहुत पसंद है, मैं बहुत खाती हूँ केले। आप केला खाइए, विटामिन सी से कोई भी फ्रूट खाइए, ऑरेंज खाइए, पपाया खाइए, ठीक है, ये फ्रूट्स खाइए, सीजनल फ्रूट्स खाइए। और दिन में मैंने तो मैं ये कहने को तो ये कहते हैं कि दिन में चार से पांच फ्रूट अलग अलग कलर्स के फ्रूट्स खाने चाहिए, लेकिन आप दिन में एक बार भी अगर सुबह में भी खाओगे ना तो मतलब कोई भी नाश्ता करो, लेकिन अच्छा नाश्ता करो, हेल्दी नाश्ता करो।
ब्रेकफास्ट करने के बाद क्या है, ब्रेकफास्ट करने के बाद जो मैं, मैंने खुद को बोला जो मैं विटामिन्स और उसके ओमेगा थ्री के कैप्सूल्स खाती हूँ, तो या तो विटामिन्स के ले लो या तो ओमेगा थ्री के ले लो, कोई भी एक कैप्सूल एक टाइम में ले लो। मान लो ब्रेकफास्ट के बाद आपने विटामिन्स के लिए, लंच के बाद आप ओमेगा थ्री के ले लो। रात को मत लो क्योंकि थोड़ा शायद से ये हैवी होते हैं, समथिंग एल्स डाइजेशन, तो आप दिन में ही लो। तो किसी ने मेरे से पूछा था इनसे मोटे होते हैं, दिन में लो नहीं होंगे। नाश्ता कर लिया, नाश्ते के बाद हमने मल्टीविटामिन ले लिए, कोई भी लो आप। अगर आप मल्टीविटामिन नेचुरल ले सकते हो वो तो मोर इफेक्टिव है, ठीक है, उसे लो तो वो तो सबसे ही अच्छा है। और स्पेनिश खाओ, पालक खाओ, बहुत ज़्यादा आयरन और वो होता है उसमें विटामिन, वो बहुत अच्छा होता है। लेकिन हम नहीं ले पाते नेचुरल, तो हम नहीं ले पाते क्योंकि आजकल वेजिटेबल्स में भी यार मिलावट ही आती है, इंजेक्शन विंजेक्शन सौ चीज़ें होती हैं, वेजिटेबल भी कौन सा आजकल प्योर ही हो रही है। तो आप कोई भी मल्टीविटामिन्स लो, आपको जो भी लेना है वो लो। आप सर्च कर लो, अमेज़न वगैरह पे मिल जाते हैं मल्टीविटामिन्स करके, मैंने वहीं से परचेज़ किए थे। उसके बाद आप नाश अपना लंच, पानी बीच में पीते रहें, एक एक ग्लास घूट घूट, और पानी हमेशा घूट घूट करके पिएं, कभी भी गट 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 पूरा ग्लास ना पिएं, हमेशा सिप लेके पानी पिए, बैठ के पिए, सिप सिप करके पिए, ठीक है। खड़े होके पानी ना पिए, बैठ के पिए हमेशा, वो डाइजेशन में ख़राब होता है अगर जो खड़े होके, और घुटनों के लिए ख़राब होता है अगर खड़े होके पानी पीते हैं तो। हमेशा बैठ के पानी पिए, थोड़ा गर्म करके पिए, ठंडा पानी बिल्कुल ना पिए। बीच बीच में पानी पीते रहे, तीन चार नाश्ते से लेके लंच के बीच में तीन चार ग्लास पानी पी हो जाते हैं, अगर आप लेना चाहो तो डेफिनेटली हो जाते हैं। उसके बाद आप लंच करो, लंच में जो भी आप लेते हो, चावल, रोटी, सैलड वैलड, सैलड ज़रूर लें, कर्ड ज़रूर लें, सैलड तो मस्ट है, सैलड खाओ, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं दोपहर में खाती हूँ पर मैं रात को खाना नहीं खाती, मोस्टली मैं रात में खाना अवॉइड करती हूँ, मैं रात में खाना नहीं खाती। वो कुछ भी खाएं, उसके बाद वो मतलब कुछ भी सॉरी, वो खा के लंच वंच करके अपना, उसके बाद आप ओमेगा थ्री के कैप्सूल्स ले लें, जो भी आप लेते हैं वो कैप्सूल्स लें आप। और उसके बाद शाम को अगर आप ग्रीन टी पी सकते हैं वो तो बहुत ही अच्छा है आप लोगों के लिए, आप पिए। नट्स ज़रूर खाएं, ड्राई नट्स ज़रूर खाएं, बद आलमंड हो, वो अखरोट हो, ये चीज़ें बहुत अच्छी होती हैं स्किन के लिए। खासकर आलमंड तो रात को भिगो के रखो और सुबह चार पांच आलमंड खाओ ना, स्किन आपकी देखना बहुत अच्छा ग्लो करने लगेगी, बहुत अच्छी हो जाएगी। ये चीज़ें क्या होता है, हमारा जो अंदर का है ना उसको, मतलब अंदर की जो गंदगी है उसको खर निकाल के हमारी स्किन में अंदर से ग्लो आते हैं। क्रीम का क्या है, बाहर से बेनिफिशियल होती है। मैं ये नहीं कहती वो क्रीम सबके लिए बेनिफिशियल है, भाई मेरे लिए हुआ, मेरे को क्या पता आप लोगों की स्किन कैसी है, तो मैं आप लोगों को डायरेक्टली सजेस्ट नहीं कर सकती, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ तो कि मैं डायरेक्टली सजेस्ट करूँ आप ये क्रीम लो या अप्लाई करो। उसमें मैंने बोला है कि हाँ भाई ले सकते हो, पैसे खर्च करते, लेकिन फिर भी मैं यही बोलूँगी कि मैं आपको, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूँ, मैंने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है, मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रही हूँ कि आप वो लो, आपके लिए हेल्दी हो सकती है, हो, हो लेना है ले लो, नहीं लेना मत लो, क्योंकि भाई आप लेकिन लेने से पहले एक बार उनसे ज़रूर कंफर्म करें कि क्या ये मैं ले सकती हूँ, क्या मैं ये यूज़ कर सकती हूँ। आप उनसे कंफर्म करें क्योंकि उनकी वो क्रीम है, मेरी नहीं है। तो मैं वो सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप भाई जाके परचेज कर लो, पहले आप पूछो, बारह सौ रुपये बड़ी रकम होती है, आप जाके उनसे पूछो, वो हाँ करे तब लो। उसके बाद शाम को भी आपने कुछ हल्का फुल्का ही लेना, ऑयली मत खाओ। मैं ऑयली बिल्कुल नहीं खाती, बिल्कुल भी नहीं खाती, मैं ऑयली कोई भी चीज़ नहीं खाती। ऑयल बिल्कुल छोड़ दो, बहुत ही कम ऑयल खाना शुरू करो, बहुत ही ज़्यादा कम। उसके बाद रात का डिनर जो आप लेते हो वो लो, फ्रूट्स ज़रूर ऐड करो अपने उसमें। रात का डिनर लेके अपना, अगर आप दूध पी सकते हो तो बहुत ही अच्छा है, आप दूध पिए एक गिलास और रात को फिर रात में, और खाना हमेशा थोड़ा जल्दी खाएं क्योंकि वो डाइजेस्ट हो जाता है। और उसके बाद बस अपना वो जो मेरा अपना सो जाओ, एट आठ घंटे की नींद आपको पता ही है कितनी ज़रूरी है। सोने से पहले फेस वॉश ज़रूर करें, अपने फेस को टोनिंग करें, मॉइस्चराइजिंग करें। कोई भी टोनर, गुलाब जल ले लो, घर पे बना लो गुलाब जल, कोई भी टोनर लो, टोनर लो, मॉइस्चराइज़र लगाओ, ये चीज़ें ज़रूर करो अपनी लाइफ में शामिल करो। मतलब जैसे हम रोज़ खाना खाते हैं, उठते हैं, जागते हैं, चलते हैं, फिरते हैं, वैसे ये चीज़ अपनी ज़िंदगी में शामिल करो आप लोग, ठीक है। रात को सोने से पहले मुंह ज़रूर धुलना है। मुंह धुलने के बाद अपना कोई भी मॉइस्चराइज़र, कोई भी जो आप, आपके डॉक्टर ने सजेस्ट करी है वो क्रीम लगाओ, जो भी लगाना है लगाओ, लेकिन मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाओ अपने फेस पे। और कुछ नहीं हो सकता विटामिन ई के कैप्सूल, और कुछ नहीं हो सकता कोई विटामिन ई के कैप्सूल लगा के सो जाओ, वो भी मॉइस्चराइज करते हैं स्किन को। कुछ भी करो लेकिन मॉइस्चराइज़र ज़रूर करो। दिन में हर हालत में, हर हालत में कुछ भी आप कोकोनट ऑयल लगा रहे हो अपने फेस पे, कुछ भी कर रहे हो, सनस्क्रीन हमेशा अप्लाई करें। हम लोगों को pigmentation सनस्क्रीन की वजह से ही होती है, हम सनस्क्रीन नहीं लगाते, दिन में सन एक्सपोजर होता है उसकी वजह से पक्का होती है। मेरे को डॉक्टर ने रात में भी सनस्क्रीन लगाने के लिए बोला था जब मैं डॉक्टर के पास गई थी, because of ये लाइट रिफ्लेक्शन लाइट चलती है इनकी वजह से। तो आप लोग सनस्क्रीन कभी भी अवॉइड ना करें, सनस्क्रीन ज़रूर लगाएं। बाहर रहते हैं एस पी एफ फिफ्टी सेवेंटी तक आती है, घर में रहते हैं ट्वेंटी फाइव थर्टी तक आती है, लगा के ज़रूर रखें। आप ये रूटीन फॉलो करें और इसको करके देखें, आपकी स्किन सच्ची में अच्छी हो जाएगी। आप ये चीज़ें फॉलो करना शुरू करें, फॉलो करने के बाद एक महीने बाद देखें कि आप में क्या चेंजेस आ रहे हैं, उनको एक्सेप्ट करें, फिर अगेन आगे स्टार्ट करें। तो आप ये चीज़ें फॉलो करो, डेफिनेटली असर होता है यार। मैंने खुद की स्किन अच्छी की है, तो आप इन चीज़ों को एक बार फॉलो करके देखें, डेफिनेटली अच्छी होगी। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like, share and subscribe to my channel. Till then bye bye, love you.